तो आप सब्ज़ी खरीद रहे हैं, आलू खरीद रहे हैं, दाल खरीद रहे हैं। लेकिन ये बात तो मेरे प्यारे भक्तगणों को नहीं पता होगी। नमस्कार मित्रों, हमारे गाँव में तो यार बाढ़ आ गई है, खेतों तक पहुँच रही है, देख रहे हैं, अभी दिखा रहे हैं चल के, अभी खेतों तक पहुँच रहे, हो सकता है गाँव तक भी पहुँच जाए, क्योंकि पिछली बार तो भौकाल ढा दिया था। तो भाई दिखा रहे हैं चल के यार। ओहो बताओ, कल परसों परसों यहाँ पानी नहीं रहा है, बाप रे भाई दिखा रहे हैं भाई, देख रहे हैं पानी, देख लो भैया यार, यार कोई पार बहुत फ़सलें हैं हमारे यहाँ, मूंगफली पे खड़ी, मक्का और चौमास वाली खड़ी हुई है, देख रहे भाई यार। बताओ कल परसों में यहाँ पानी नहीं रहा है भाई, रात ही रात पूरा, कल कोई बता रहा रहा वहाँ से मतलब पंजामा बच जाते उधर से रे, आज तो इतनी टपरी छुट्टी है भाई। ये बाढ़ तो भर साल जुलुम ढा रही, मतलब पता भाई पिछली साल इस बाढ़ ने हमारे यहाँ लाखों की बात छोड़ो का आंकड़ा करोड़ों में पहुँच गया हमारे एरिए की बात, क्योंकि यार पिछली बार इतना नुकसान हुआ था, खासकर करेले, जो करेले किए थे। करेला की खेती में थोड़ा सा यार महंगा हो जाता है, क्योंकि उसमें कंटेनर, बांस वगैरह, बीज वीज तो महंगी होती है, सब चले गए थे। और करेले का मसला ये मसला ये होता है भाई कि करेले में अगर एक दो पानी गया, अगर उसके बाद निकल भी गया तब भी वो मतलब पीले पड़ के सूख जाते हैं। और पिछली बार हमारी भी यार यहीं इस वाली खेत में मूंगफली थी, एक बीघा करेक्ट थी, एक बार निकाई थी यार, हाथ से गुलवाई थी, चली गई सब। कहाँ जा रहे हो? बाढ़ तो बहुत पानी बढ़ेगा। तुम कुछ भय हो का माँ? तिल्ली इल्ली बाओ ना चली जी है सब झंड कमल में है भाई यार। ये है हमारी मूंगफली, देख रहे हो बटैया इतनी खोद ली गए यहाँ पर से, देख रहे हैं ये खाली पड़ी है, ये यहाँ पर से ऐसे खोदी है, यहाँ इतनी रह गई हैं। तो वो जल्दी दो चार दिन में खोद लेने तो भाई पता यार आएगी अगर वहाँ से तो यहाँ बाढ़ तो निकल में दिक्कत ही है भाई। देख रहे हैं ये गेहूँ काट के भाई बोई रहे, जैसी बोई रहे वैसी ही हैं भाई गेहूँ काट के बल्ली। तो यार मसला यही है यार, पता है हम अब की बार सोच रहे रहन कि यार ये मूंगफली खुद जाए तो एक बटाई है कि हमने कही रहा कि मिर्च नहीं हरी वाली मिर्च वो गाड़ ले हो, लेकिन अगर इस तरीके से बाढ़ आ रही तो मुश्किल है यार भाई। पता अगर एक दो दिन कल परसों और बढ़ा ना, ये देखिए सुतवा है, ये सुतवा टाइप में एक छोटा है, ये सीधा ऐसे गया है, इसमें भी आ जाएगा। यहाँ पे इसमें तो यहाँ पिपरमेंट खड़ी है, मेथा मेथा इसके नहीं मेथा ऑयल, ये पिपरमेंट है। बंदा काटेगा काटेगा जल्दी काटेगा, लई कहाँ जाएगा, क्योंकि बारिश हो रही है, ईंधन है नहीं यार इसको पेरने के लिए, तो इसीलिए नहीं काट रहा होगा।
भाई देख रहे हैं ये धान की बेड़ खड़ी है। अभी धान लगे भी नहीं और बाढ़ आ गई है वहाँ खेतों में। अरे हम तो यही कहते हैं कि सही है अभी आ जाए तो ठीक है कम से कम कि एक किसान धान बो दिया है तो उसी का पैसा जाएगा। जब लग जाती है सारा काम हो जाता है जब आती है ना तब तो बहुत नुकसान हो जाता है यार। गुइया जने लेबर बीज पानी इंजन डीजल सब जुताई खुदाई सब तहस नहस हो जाती है। कहाँ जा रहे हो? पानी दखन का अमरूद खाओ हमको खाओ अमरूद।
ये तो बढ़िया वाले। हम कच्चे कच्चे लाए हैं।
हाय हाय हाय। कहाँ लाए हो? वाह। जाओ भाई को तो बढ़िया।
आ चलिए।
पानी देख यार यार।
आ फिर देखे चलेंगे।
अरे हाँ।
आ तो। आ को ले लो फिर ना।
अरे जा यार।
आ तो।
मैं जा रहा हूँ बारात है आज। तो भाई यार जैसा बताया था हमने कि आज बारात है यार रिश्तेदारी में वहीं जाना है मम्मी। तैयार हुई गई क्या कर रही हो अम्मा?
खाना पका रहा है।
खाना पीना बन रहा है। क्या बन रहा है लिया लिया।
दाल बन रही है दलिया बन रही है।
तो भाई यार आज जाना है आज ग्यारह तारीख है। एक बारात है मम्मी की थोड़ी सी ज़्यादा इम्पोर्टेंट वरना नहीं जाते हम। ओ भाई बड़ी गर्मी है यार। तो भाई यार बाढ़ देखा दिखाया मैंने बाढ़ तो आ गई। अब न जाने कितने किसानों की फ़सलों की बलि चढ़ेगी। लेकिन ये बात तो मेरे प्यारे भक्तगणों को नहीं पता होगी शायद क्योंकि अगर पता हो तो वो लोग ऐसे किसानों पे टिप्पणी ना करें तुमको बिजली पानी गैस सब फ्री मिल रहा है इनकम टैक्स नहीं देते हो। तो भाई देख लो नज़रिया मैं अपने गांव का हाल बता रहा हूँ अपने क्षेत्र का हाल बता रहा हूँ। मेरे यहाँ लोग 99 परसेंट किसानी ही करते हैं। समझ रहे हैं? लेकिन क्या करें यार मित्रों? <laughs> कई बार मुझे बहुत गुस्सा आ जाती है यार। गुस्सा ये आती है जब लोग उल्टा सुल्टा बोलने लगे। उल्टा सुल्टा यही कि बिजली पानी गैस सब्सिडी सब फ्री सब फ्री सब फ्री। फ्री नहीं है यार। <laughs> उसकी वजह तो नहीं पीछे नहीं समझ रहे हो। नहीं फ्री है कुछ नहीं फ्री है यार। सबके पैसे वसूले जाते हैं। एक भाई कमेंट कर रहा है कि तुम लोग इनकम टैक्स क्यों नहीं देते हो? तो मैं भाई मैं अपनी पर्सनली बात बता रहा हूँ। मेरी आय किसानी से पाँच लाख रुपए हो मैं देने के लिए तैयार हूँ। अगर नहीं हो रही तो आप दोगे उसके पाँच लाख बनाओगे हमारे। भाई मेरे जैसे लाखों लोग होंगे जिनकी किसानी से पाँच लाख सालाना आय नहीं हो पा रही है यार। पाँच लाख की बात छोड़ो यार दो ढाई तीन लाख में बिल्ली बोल जाती हैं बिल्ली बोल जाती है। और बताऊं अगर पशुपालन ना हो ना तो एकदम ये ना था खत्म काम हो जाएगा। भाई पशुपालन बहुत हम लोगों को गाँव में यहाँ काम करता है, जैसे भैंस, बकरी। इससे क्या होता है कि कहीं शादी ब्याह या कुछ करना है ना किसी का तो अपना खटका लिया। और भेड़ भी पालन होती है हमारे यहाँ भाई, भेड़ भी पाली जाती है। तो भाई ऐसे वैसे कमेंट नहीं करते हैं। और वैसे मैं तो बोलना जारी रखूँगा क्योंकि मैंने इस दर्द को झेला है, देखा है और मैं देखता भी हूँ, रोज़ देखता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं एक दिन देख लिया, बस सो कोल्ड बातें कर दिया हूँ, किसान भाई किसान भाई, ऐसा नहीं है यार। मैं खुद रोज़ उनको देखता हूँ, समझता हूँ और मैंने इस, अभी मैं वीडियो बनाने लगा इससे पहले मेरे वीडियो देखना, मैं किसानी के करते ही वीडियो बनाया था, किसानी करता था। भाई मैंने भी दिल्ली बाहर, मुंबई, कलकत्ता, हरियाणा, पंजाब, लुधियाना में काम किया है यार, ऐसी बात नहीं है। बहुत लोग बोलते हैं जब तुमको किसानी में नहीं कुछ बज रहा है तो छोड़ क्यों नहीं देते हो? तो मेरे प्यारे मित्र, आपके शहर में, आपके जो शहर में जो फैक्ट्री हैं, उनमें कभी किसी मजदूर से पूछे कि कहाँ से आए हो? नहीं पूछा होगा, क्योंकि तुम्हें तो ज्ञान बस देना है ऑनलाइन पे कट कट करके कि हाँ गाँव वाले को ये दे दो, कि छोड़ क्यों नहीं देते हो? भाई वो किसानी ही छोड़ के शहर में प्लान कर रहे हैं। कभी पूछा है कि आप यहाँ क्यों आए हो? उसमें से 99 परसेंट का जवाब ये रहेगा कि भाई गाँव में क्या करें, कुछ इतनी कमाई नहीं है, किसानी में इतनी कमाई नहीं कि हमारा घर परिवार, शादी ब्याह बारात सब हो सके मतलब। तो यार ऐसे नहीं बोलते यार, किसी की रियलिटी देखो, समझो लोग यहाँ से क्यों जा रहे हैं। आ, मैंने देखा है कि घर में अगर चार सदस्य हैं तो दो तीन तो बाहर रहते हैं, एक आध घर पे रहता है, थोड़ी बहुत खेती संभालता है कि कम से कम थोड़ी बहुत यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन क्या करें मेरे प्यारे मित्रों, लोगों के माइंड में बिठा दिया गया है ये ना होता कि सब फिर ये जा रहा है, किसान तो मौज ले रहे हैं। <laughs> भाई ऐसा नहीं है यार। अभी मैंने आलू वाला एक वीडियो डाला था, भाई एक बता रहे थे मैं फर्रुखाबाद से हूँ। ठीक है यार भाई, मुझे पता है फर्रुखाबाद, कन्नौज वगैरह में खूब आलू होते हैं, हम भी यहाँ उन्नाव में रहते हैं यार। हमारा जस्ट आपका कन्नौज बगली में पड़ता है, कोई दूरी नहीं है यार। आप बोल रहे थे कि 90 परसेंट किसान कोल्ड स्टोर में आलू रखते हैं और अपना बेचते हैं, ऐसा नहीं है यार। 90 परसेंट किसान रखते हैं लेकिन वो बेचते नहीं हैं, वो गाड़ने के लिए रखते हैं, अपनी फसल के लिए रखते हैं, ये कहो। तो ठीक है मेरे प्यारे मित्रों, बस आज के लिए इतना ही। आपके मन में कुछ ख्याल हो तो बता देना। और ख्याल की बात जो मतलब जो ख्याल की बात यह है भाई, जो किसानी करता है वो इस बात को, इस दर्द को, इस सिचुएशन को समझता है। जिसने कभी खेत ही नहीं गया, कभी ये नहीं कहती आम और सॉरी नीम और बकायन में फ़र्क ही नहीं पता है, तो वो तो ज्ञान तो भाई करेंगे ही करेंगे। लेकिन उन्हीं भाइयों को ही समझाना है मुझे। मेरा मेरा मेन मकसद यही है कि भाई समझो इस बात को। जो आप सब्जी खरीद रहे हैं, आलू खरीद रहे हैं, दाल खरीद रहे हैं, लेके खा रहे हैं अच्छे खासे मोटे पैसे में, तो आप ये मत समझो कि किसान भेज रहा है यहाँ से इतने मोटे पैसे में। नहीं, ये सब रियलिटी कुछ और है। मुझे पता है कि आप अच्छा खासा खाने पे पैसा खर्च कर रहे हैं, लेकिन वो पैसा कहाँ जा रहा है आपने कभी आइडिया नहीं लगाया, क्योंकि आपको पता है सब किसान दे रहे हैं, सब किसानों के पास जेब भर रही है। ऐसा नहीं है यार। <laughs> आलू की बात करूँ मेरे यहाँ गाँव में ज़्यादा नहीं होते, लेकिन मेरे बगल ही जैसे गाँव है, मेरे मामा के यहाँ इधर कन्नौज बगल में बहुत आलू होता है, गंगा पार में बहुत आलू होता है। तो आलू की अगर इस इस समय सिचुएशन देखेंगे देखेंगे जाके कोल्ड स्टोर में तो किसानों के आलू पड़े हैं, लेकिन वो गाड़ने के लिए पड़े हैं। भाई किसान खेती पे बेच देता है, सब नहीं रखता है। तो ठीक है यार भाई, आज के लिए बस इतना ही। <laughs> अगर कुछ गलत बोल दिया तो माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन थोड़ा सा यार सच्चाई देखने की आदत डाल लो, जो भाई को नहीं पता है तो हालाँकि मैं इतना बड़ा वैज्ञानिक साइंटिस्ट नहीं हूँ, ना इस क्षेत्र का इस क्षेत्र में मैंने कोई पीएचडी की है, लेकिन मैंने प्रैक्टिकली इस चीज़ को अनुभव किया है बस। यही अनुभव से मैं बताता हूँ, ना ही मैं, मेरे पास कोई डेटा है, ना ही मेरे पास कोई आंकड़ा है। डेटा तो आप फ़ोन पे भी देख सकते हैं, लेकिन आंकड़ा और डेटा से कहीं दूर ये सब नज़ारे हैं जो मैं दिखाता हूँ आपको। तो ठीक है भाई बार बार मैं बोलता हूँ, ठीक है भाई, ठीक है भाई, बाय।